वेलकम फ्रेंड्स, इस वीडियो में 1857 का विद्रोह से संबंधित सभी इंपॉर्टेंट प्रश्न डिस्कस करेंगे जो आपके आगे आने वाले बिहार दरोगा, आरआरबी, एनटीपीसी और एसएससी एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट हैं। इसका पहले हम लोग प्राचीन भारत और मध्यकालीन भारत के सारे वीडियो अपलोड कर दिए गए हैं, आप लोग जाके देख सकते हैं, प्ले लिस्ट में आपको सारे वीडियो मिल जाएगा। आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन, 1857 का विद्रोह कहाँ से आरंभ हुआ? तो कहाँ से आरंभ हुआ था? मेरठ से। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। 1857 के विद्रोह का तात्कालीन कारण क्या था? तो सारे ऑप्शन को पढ़ लीजिए। चर्बी वाले कारतूसों का प्रयोग आरंभ करना, डलहौजी का जब्ती का सिद्धांत, ब्रिटिश सैनिकों एवं भारतीय सैनिकों के वेतन में भारी अंतर, भारतीयों को ईसाई धर्म में परिवर्तित करने का प्रयास। तो आपको याद रखना है इसमें कि चर्बी वाले कारतूस का प्रयोग आरंभ करना 1857 के विद्रोह का तात्कालीन कारण था। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, वह पहला भारतीय सिपाही कौन था जिसने चर्बी वाले कारतूस का प्रयोग करने से इनकार कर दिया? तो कौन था? मंगल पांडे। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। मंगल पांडे जिसने अकेले 1857 ईस्वी में विद्रोह का सूत्रपात किया वो संबंधित था। तो आपको याद रखना है 34वीं नेटिव इन्फेंट्री से संबंधित था। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, बेगम हजरत महल ने 1857 के विद्रोह का नेतृत्व निम्नलिखित में से किस शहर से किया था? तो किस शहर से किया था? लखनऊ से किया था। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 1857 के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो उसमें भारत का जो गवर्नर जनरल था उसका नाम है लॉर्ड कैनिंग। क्या नाम है? लॉर्ड कैनिंग। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। वर्ष 1857 के विद्रोह के निम्न नेताओं में से किसने सबसे पहले अपना बलिदान दिया? तो किसने सबसे पहले अपना बलिदान दिया था? मंगल पांडे ने। इसी ने जो है इस विद्रोह की शुरुआत की थी, मंगल पांडे ने। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। 1857 के विद्रोह में कानपुर में सैनिकों का नेतृत्व किसने किया? बोला जा रहा है कि कानपुर में जो है सैनिकों का नेतृत्व किसने किया था? तो तात्या टोपे ने किए थे। किसने किए थे? तात्या टोपे ने। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, 1857 के विद्रोह की शक्ति का सबसे महत्वपूर्ण तत्व कौन सा था? शक्ति का सबसे महत्वपूर्ण तत्व कौन सा था? तो आपको याद रखना है हिंदू मुस्लिम एकता था। क्या था? हिंदू मुस्लिम एकता। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, रानी लक्ष्मीबाई का मूल नाम क्या था? जो रानी लक्ष्मीबाई थी उनका ओरिजिनल नाम क्या था, उनका मूल नाम क्या था? तो आपको याद रखना है मणिकर्णिका, मणिकर्णिका उनका मूल नाम था। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत के शिक्षित मध्यम वर्ग थे। भारत के शिक्षित मध्यम वर्ग थे। 1857 की क्रांति का विद्रोह किया, 1857 की क्रांति का समर्थन किया, 1857 की क्रांति में तटस्थ रहे, देसी शासकों के विरुद्ध संघर्ष किया। तो इसमें आपको याद रखना है कि जो 1857 की क्रांति में जो भारत के शिक्षित वर्ग थे उन्होंने क्या क्या किया था? तटस्थ रहा था, ना भारत को साथ दिया था, सॉरी, ना सैनिकों को साथ दिया था, ना ही अंग्रेजों का साथ दिया था। ठीक है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो देख लीजिए, मंगल पांडे बैरकपुर बंगाल स्थित 34वीं नेटिव इन्फेंट्री का सिपाही था। तो आप देख चुके हैं, सही बात है। वह पहला भारतीय सिपाही था जिसने एनफील्ड राइफल, जिसमें चर्बी लगे कारतूस का प्रयोग होता था, का प्रयोग करने से इनकार कर दिया। तो ये भी सही है। मंगल पांडे ने 29 मार्च 1857 को सार्जेंट मेजर ह्यूजसन की गोली मारकर तथा लेफ्टिनेंट बो की तलवार से हत्या कर दी। तो सही बात है। विद्रोह के आरोप में मंगल पांडे को 8 अप्रैल 1857 को फांसी की सज़ा दे दी गई। तो ये भी सही है, सारे ऑप्शन सही है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि आपसे यहाँ पर सही ऑप्शन भी मांगा गया कि कौन सा ऑप्शन सही है। तो डी ऑप्शन सही है क्योंकि सारे सही हैं। ठीक है, नेक्स्ट है कि 1857 की क्रांति के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? ये वीवीआई क्वेश्चन है कि 1857 की क्रांति के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? तो कौन था? लॉर्ड पामस्टन, लॉर्ड पामस्टन था। डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, इसे सुमिलित करना है तो सुमिलित कर लीजिए। एक साइड विद्रोह का छेद दिया गया है और एक साइड विद्रोह का नेता दिया गया है। तो देख लीजिए, मेरठ में जो सिपाही विद्रोह है उसका नेतृत्व कौन कर रहे थे? तो कर रहे थे कदम सिंह, ये सही है। दिल्ली में बहादुर शाह द्वितीय, ये भी सही है। हरियाणा में राव तुलाराम, ये भी सही है। बरेली में खान बहादुर खा, तो ये भी सही है। सारे जो सुमिलित है सही सुमिलित है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। सारे जो है सही सुमिलित है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, 1857 में अंग्रेजी साम्राज्य के विरुद्ध पंजाब में किसने सशस्त्र विद्रोह किया? तो किसने सशस्त्र विद्रोह किया पंजाब में? रामधारी सिखों ने। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बिहार में 1857 की क्रांति के नेता कुंवर सिंह का देहांत कब हुआ? तो इनका देहांत कब हो गई थी?
9 मई अठारह सौ अंठावन को, 9 मई अठारह सौ अंठावन को। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस प्रख्यात भारतीय इतिहासकार ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को क्रांति नहीं माना? तो किसने क्रांति नहीं माना था? तो आपको याद रखना है आरसी मजुमदार ने, आरसी मजुमदार ने। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा आयोग अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह दमन के बाद भारतीय फौजी के नव संगठन से संबंधित है? तो आपको याद रखना है पील आयोग। कौन है? पील आयोग। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे दोबारा पढ़ लीजिए कि निम्नलिखित में से कौन सा आयोग जो है अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह दमन के बाद, विद्रोह जब दबा दिया गया उसके बाद भारतीय फौज के नव संगठन से संबंधित है, तो कौन सा आयोग था? पील आयोग था। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को किस उर्दू कवि ने देखा था? तो किस उर्दू कवि ने देखा था? मिर्जा गालिब ने देखा था। ये वीवीआई क्वेश्चन है, मिर्जा गालिब ने देखा था। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में अंग्रेजों का सबसे कट्टर दुश्मन था? तो कौन जी आपके अंग्रेजों का सबसे कट्टर दुश्मन था? मौलवी अहमदुल्ला शाह, मौलवी अहमदुल्ला शाह। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, जगदीशपुर के राजा थे, जो जगदीशपुर है उसके राजा कौन थे? तो आपको याद रखना है कुंवर सिंह। कौन थे? वीर कुंवर सिंह। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व बिहार में किसने किया? बिहार में जो है नेतृत्व किसने किया था? तो कुंवर सिंह ने बिहार में नेतृत्व किए थे। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह मुख्यतः किस कारण से असफल रहा? तो आपको याद रखना है कि जो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह था वो मुख्यतः किस कारण से असफल हो गया। तो देख लीजिए, हिंदू मुस्लिम एकता की कमी, ऐसा कोई बात नहीं है, गलत है। हिंदू मुस्लिम में एकता थी। किसी समान योजना और केंद्रीय संगठन की कमी, ये सही है, ठीक है। उसके बाद इसके प्रभाव का सीमित क्षेत्र, ये भी गलत है क्योंकि लगभग पूरे उत्तर भारत में इसका विस्तार था। जमींदारों की असहभागिता, कुछ जमींदार भी आपके साथ दे रहे थे। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? किसी समान योजना और केंद्रीय संगठन की कमी, इसके कारण जो था अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह असफल रहा। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को एक षड्यंत्र की संज्ञा दी? तो जेम्स आउट्रम वे डब्ल्यू टेलर ने। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। याद रखिएगा ये अंग्रेज के कमांडर थे। नेक्स्ट, निम्नलिखित वर्गों में से किसने 1857 के विद्रोह में भाग नहीं लिया? तो किसने जो है 1857 के विद्रोह में भाग नहीं लिया था? तो खेतिहर मजदूर ने भाग लिया था, साहूकार ने भाग नहीं लिया था, कृषक तो भाग लिए थे और जमींदार भी भाग नहीं लिए थे। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 1857 में किसने इलाहाबाद की आपातकालीन मुख्यालय बनाया था? तो किसने इलाहाबाद को जो है आपातकालीन मुख्यालय बनाया था? तो लॉर्ड कैनिंग ने बनाया था। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गडकरी विद्रोह का केंद्र था। तो गडकरी विद्रोह का केंद्र कौन सा था? तो आपको याद रखना है कोल्हापुर था। बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और गडकरी विद्रोह हुआ कब था? 1844 ईस्वी में। नेक्स्ट, 1857 के बरेली विद्रोह का नेता कौन था? तो बरेली विद्रोह का जो नेता था उसका नाम था खान बहादुर। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। आज़ादी की पहली लड़ाई 1857 में किसने भाग नहीं लिया? तो किसने भाग नहीं लिया था देख लीजिए, तात्या टोपे ने भाग लिया था, लक्ष्मीबाई ने भाग लिया था, बहादुर शाह द्वितीय जफर ने भाग लिया था, भगत सिंह ने भाग नहीं लिया था। ठीक है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसने 1857 में अंग्रेजों से संघर्ष किया? तो किसने जो है 1857 में अंग्रेजों से संघर्ष किया था? तो देख लीजिए, शहादत खान ने। किसने किया था? शहादत खान ने। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि चंद्रशेखर आज़ाद, राम प्रसाद बिस्मिल, मक्खन लाल चतुर्वेदी ये सारे आपके 1900 के बाद में आते हैं। ठीक है, जबकि सिपाही विद्रोह कब होता है? 1857 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का मुख्य तत्कालीन कारण क्या था? तो मुख्य तत्कालीन कारण था अंग्रेजों का धर्म में हस्तक्षेप का संदेह। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट, 1857 में भारत में हुए विद्रोह के एक नेता तात्या टोपे का मूल नाम क्या था? जो तात्या टोपे थे उनका मूल नाम क्या था? तो रामचंद्र पांडुरंग उनका मूल नाम था। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट, किस इतिहासकार ने लिखा कि तथाकथित प्रथम राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम ना तो प्रथम ना ही राष्ट्रीय ना ही स्वतंत्रता संग्राम था? तो किसने ये कथन लिखा है? आरसी मजुमदार ने। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, मेरठ में विद्रोह आरंभ हुआ। मेरठ में विद्रोह कब आरंभ हुआ? तो 10 मई अठारह सौ सत्तावन को। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, अठारह सौ सत्तावन के समसामयिक या समकालीन इतिहासकार हैं, उस समय के इतिहासकार कौन-कौन हैं? तो देख लीजिए, मुंशी जीवनलाल थे, उसके बाद है दुर्गादास ये भी थे, सैयद अहमद खां ये भी थे, मनुद्दीन ये भी थे। तो सारे थे। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि वर्ष अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के संदर्भ में निम्नलिखित में से किसे उसके मित्र ने धोखा दिया तथा जिसे अंग्रेजों द्वारा बंदी बनाकर मार दिया गया? तो आपको याद रखना है तात्या टोपे को, तात्या टोपे को। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन सा एक क्षेत्र अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से प्रभावित नहीं था? तो देख लीजिए कौन सा क्षेत्र एक जो है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से प्रभावित नहीं था। झांसी प्रभावित था, चित्तौड़ जो प्रभावित नहीं था, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जगदीशपुर प्रभावित था, कुंवर सिंह थे यहाँ पर, और लखनऊ भी आपकी प्रभावित था। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा चित्तौड़। ठीक है, चित्तौड़ प्रभावित नहीं था। कथन ए और कथन आर दिया गया है, तो देख लीजिए, प्रारंभिक राष्ट्रीय आंदोलन की आधारभूत कमजोरी उसका सीमित सामाजिक आधार था, तो सही है। यह इसमें सम्मिलित होने वाले सामाजिक समूह के संकीर्ण हितों के लिए लड़ता था, तो यह आपके गलत है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक सही है और आर गलत है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट, इस मिसाल में हम मुसलमानों को हिंदुओं से भिड़ा नहीं पाए, निम्नलिखित में से कौन सी एक घटना से एचिसन के इस कथन का संबंध है? तो आपको याद रखना है अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह से। ठीक है, ए इसका राइट आंसर है। कहने का मतलब था कि हम हिंदू मुस्लिम को आपस में लड़ा नहीं पाए, एचिसन ने बोला था। ये किस घटना के संदर्भ में बोला था? तो अठारह सौ सत्तावन की घटना के संदर्भ में बोला था। ठीक है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, सुमिलित करना आपको, तो सुमिलित कर लीजिए। एक साइड छेद दिया गया है और एक साइड नेतृत्व दिया गया है, वहाँ का नेतृत्व कौन कर रहे थे? तो देख लीजिए, ग्वालियर वे कालपी का नेतृत्व कौन कर रहे थे?
तात्या टोपे। इलाहाबाद एवं बनारस का नेतृत्व कौन कर रहे थे? लियाकत अली। फैजाबाद का नेतृत्व कौन कर रहे थे? मौलवी अहमदुल्ला। ठीक है, उसके बाद है जगदीशपुर, इसका नेतृत्व कौन कर रहे थे? कुंवर सिंह। ठीक है, ये बीपीएससी का सबसे फेमस क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? चार दो तीन एक, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट, मेरठ के विद्रोही सैनिकों ने किस तारीख को दिल्ली पहुंचकर दिल्ली पर अधिकार कर लिया और मुगल सम्राट बहादुर शाह द्वितीय को भारत का सम्राट घोषित कर दिया? तो आपको याद रखना है बारह मई अठारह सौ सत्तावन को, बारह मई अठारह सौ सत्तावन को। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, सुमिलित करना है, एक साइड क्षेत्र है और एक साइड नेतृत्वकर्ता दिया गया है। तो देख लीजिए, झांसी में अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह का नेतृत्व कौन कर रही थी? लक्ष्मीबाई, सही है। फतेहपुर में अजीमुल्ला, ये भी सही है। मथुरा में देवी सिंह, ये भी सही है। संबलपुर में सुरेंद्र साई, तो ये भी सही है। सारे ऑप्शन सही है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान दिल्ली में विद्रोह का सैन्य नेतृत्व किसने किया? तो वख्त खान ने किया था। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, सूची एक को सूची दो के साथ सम्मिलित करना है। सूची एक में विद्रोह का स्थान था, सूची दो में दमन करने वाला ब्रिटिश अधिकारी था। तो देख लीजिए, दिल्ली में जो है दमन करने वाला अधिकारी कौन था? तो निकलसन एवं हडसन था। कानपुर में लखनऊ में कौन था? तो हैवलॉक वे कैंपबेल था। झांसी वे ग्वालियर में कौन था? तो ह्यूरोज था। इलाहाबाद में कर्नल नील था। तो सारे सही सम्मिलित हैं, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसे आप लोग याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा जाता है आपसे। ठीक है, नेक्स्ट, बिहार के जगदीशपुर में विद्रोह के दमन का श्रेय किस ब्रिटिश अधिकारी को है? तो किस ब्रिटिश अधिकारी को है? टेलर वे बिसेंट आयर को। ठीक है, टेलर वे बिसेंट आयर को। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के क्रम में दिल्ली विद्रोह के दमन करने में किस ब्रिटिश सैन्य अधिकारी की मृत्यु हो गई? तो निकलसन की मृत्यु हो गई थी। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। किसी स्थान पर हुई विद्रोह के दमन के दौरान ब्रिटिश सैन्य अधिकारी हैवलॉक की मौत हो गई।
तो आपको याद रखना है यहाँ पर लखनऊ के दमन के दौरान में। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस क्वेश्चन को दोबारा पढ़ लीजिए। किसी स्थान पर हुए विद्रोह के दमन के दौरान ब्रिटिश सैन्य अधिकारी हैवलॉक की मौत हो गई। तो आपको याद रखना है जो लख जब लखनऊ के जब लखनऊ में दमन करने गया था तब उस समय जो है हैवलॉक की मौत हो गई थी। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, सर्वप्रथम किसने अठारह के विद्रोह के तुरंत बाद इसे एक राष्ट्रीय विद्रोह की संज्ञा दी? तो किसने दी थी? बेंजामिन डिजराइली ने। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, सूची एक को सूची दो के साथ सम्मिलित करना है। सूची एक में दिया गया है अठारह सत्तावन की क्रांति के स्वरूप के संबंध में व्यक्त विचार है। सूची दो में उसके द्वारा विचारक है। ठीक है, फिर से देख लीजिए, अठारह सत्तावन की क्रांति के स्वरूप में के संबंध में व्यक्त विचार है। ठीक है, उसके बाद है उस विचारक का नाम है। देख लीजिए सैनिक विद्रोह, जो सैनिक विद्रोह है अठारह सत्तावन को किसने बोला था? तो ये बोला था सर जॉन लॉरेंस ने। राष्ट्रीय विद्रोह किसने बोला था? आप देख चुके हैं तुरंत, बेंजामिन डिजराइली ने। अंग्रेजों के विरुद्ध मुस्लिम हिंदू षड्यंत्र किसने बोला था? ये बोला था टेलर और आउट्रम ने। सामंती विद्रोह किसने बोला था? जवाहरलाल नेहरू ने। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सभी सम्मिलित है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसने अठारह सत्तावन के विद्रोह को प्रथम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम की संज्ञा दी? तो किसने दिया था? बी डी सावरकर ने। किसने दिया था? बी डी सावरकर ने। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। एनडीए का पूछा हुआ सवाल है। किसके मत में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति आरंभ में सैनिक विद्रोह था जो बाद में राष्ट्रीय विद्रोह या स्वतंत्रता संग्राम में परिणत हो गया? तो आपको याद रखना है एस एन सेन के कथन है। ठीक है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, अठारह सत्तावन के संदर्भ में किसने कहा कि ब्रिटिश शासन को उखाड़ फेंकने के लिए भारतीय जनता की क्रांति है? तो आपको याद रखना है कार्ल मार्क्स ने बोला था। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस कथन को दोबारा पढ़ लीजिए कि अठारह सत्तावन के संदर्भ में किसने कहा कि ब्रिटिश शासन को उखाड़ फेंकने के लिए भारतीय जनता की क्रांति है? तो कार्ल मार्क्स ने ये बात बोला था। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, सूची एक को सूची दो के साथ सम्मिलित करना है, तो इसे सम्मिलित कर लीजिए। एक साइड पुस्तक दिया गया है, एक साइड उसके लेखक दिया गया है। तो देख लीजिए, the first Indian war of independent sorry independence अठारह सौ सत्तावन से 59 के बीच में, तो ये किसके द्वारा लिखा गया बुक ये, तो कार्ल मार्क्स के द्वारा बुक लिखा गया था, ठीक है। फिर से बोल देते हैं, the first Indian war of independence 1857 से 59, ये किसके द्वारा लिखा गया है? तो कार्ल मार्क्स के द्वारा लिखा गया है। The college of the Indian revolt ये किसके द्वारा लिखा गया है? सैयद अहमद खां के द्वारा लिखा गया है। उसके बाद है the first war of independence, ये किसके द्वारा लिखा गया है? बी डी सावरकर के द्वारा, बी डी सावरकर के द्वारा, ठीक है। उसके बाद 1857 ये बुक किसके द्वारा लिखा गया है? तो एस एन सेन के द्वारा ये बुक लिखा गया है। तो सारे आपके सही सम्मिलित हैं, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, जातीय आधार पर, जातीय आधार पर 1857 के विद्रोह के दमन में अंग्रेजों का सहयोग करने वाले थे, तो कौन आपके अंग्रेजों को सहयोग करने वाले थे? तो देख लीजिए, इसमें सिख सहयोग कर रहे थे, गोरखा भी सहयोग कर रहे थे और पठान भी सहयोग कर रहे थे, तो सारे सहयोग कर रहे थे, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस क्वेश्चन को दोबारा पढ़ लीजिए। जातीय आधार पर 1857 के विद्रोह के दमन में अंग्रेजों का सहयोग करने वाले थे। न अंग्रेज को कौन सहयोग कर रहे थे? तो सिख भी कर रहे थे, गोरखा भी कर रहे थे और पठान भी कर रहे थे, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, 1857 के विद्रोह के दौरान अनेक भारतीय नरेशों ने नरेशों ने ब्रिटिश सरकार की सहायता की, निम्नलिखित में से किसने मदद नहीं की? नरेश में होता है राजा, तो किसने जो है 1857 के विद्रोह के दौरान जो है अंग्रेजों को मदद नहीं की थी? तो देख लीजिए, कश्मीर के शासक ने की थी, जबकि मेवाड़ के राजा ने नहीं की थी, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देख लीजिए, सतलज के इस पार के राज्यों के सिखों ने की थी और ग्वालियर के सिंधिया ने भी अंग्रेजों का ही सहयोग किया था, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, अंग्रेजी सरकार 1857 की क्रांति का दमन करने में सफल रही तथा अधिकतर नेता विद्रोह के समय ही शहीद हो गए। निम्नलिखित में से किस नेता को बाद में फांसी की सज़ा दी गई? तो आपको याद रखना है, बाद में किसे फांसी की सज़ा दी गई थी? तो कुमार सिंह को नहीं, इन्हें पहले इनकी पहले ही मृत्यु हो गई थी। नाना साहब नाना साहब भी नहीं है, बहादुर शाह जफर द्वितीय भी नहीं है, तात्या टोपे को, ठीक है, तात्या टोपे को जो है इनको 1857 के बाद में फांसी दी गई थी, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसे 1857 के विद्रोह की सबसे कमज़ोर कड़ी के रूप में देखा जाता है? तो किसे देखा जाता है? बहादुर शाह को, ठीक है, बहादुर शाह को, जो आपके मुगल सम्राट थे, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, 1857 के विद्रोह की असफलता के बाद मुगल बादशाह बहादुर शाह द्वितीय को कहाँ व किसने गिरफ्तार किया? तो आपको याद रखना है हुमायूं की कब्र के पास और लेफ्टिनेंट हडसन ने गिरफ्तार किया। याद रखना है कहाँ पर गिरफ्तार किया गया था? तो हुमायूं की कब्र के पास इनको गिरफ्तार किया गया था और लेफ्टिनेंट हडसन ने इन्हें गिरफ्तार किया था। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, 1857 के विद्रोह की असफलता के बाद बहादुर शाह द्वितीय को कहाँ निर्वासित कर दिया, मतलब कि कहाँ इनको दिल्ली से कहाँ भेज दिया गया? तो आपको याद रखना है रंगून भेज दिया गया, रंगून भेज दिया गया जो म्यांमार में है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, वह कौन सा ब्रिटिश सेनापति था जिसकी 1857 के विद्रोह को दबाने में महत्वपूर्ण भूमिका रही? तो कैंपबेल की। किसकी रही? कैंपबेल की महत्वपूर्ण भूमिका रही। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से वह कौन सा स्थान था जो 1857 के विद्रोह से अछूता रहा? तो कौन अछूता रहा देख लीजिए, अवध नहीं, पूर्वी पंजाब भी नहीं, मध्य प्रदेश भी नहीं। तो आपको याद रखना है जो मद्रास है यहाँ पर 1857 के विद्रोह जो है यहाँ पर नहीं पहुँच पाया मद्रास तक, ठीक है। तो यहाँ पर आपको याद रखना है जो 1857 का विद्रोह होता है ये ज़्यादातर आपके उत्तर भारत में ही होता है। जो दक्षिण वाले राज्य हैं यहाँ पर इसका विस्तार देखने के लिए नहीं मिलता है, ठीक है। जो हिंदी प्रदेश था अठारह सौ, जो हिंदी प्रदेश था 1857 का विद्रोह का विस्तार ज़्यादातर उसी इलाके में थी, ठीक है। नेक्स्ट, किसकी वीरता से प्रभावित होकर ब्रिटिश सैन्य अधिकारी ह्यूरोज ने कहा भारतीय क्रांतिकारियों में यह अकेली मर्द है? तो आपको याद रखना है रानी लक्ष्मीबाई के बारे में बोला गया, ठीक है, रानी लक्ष्मीबाई के बारे में बोला गया। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। किसने बोला याद रखिएगा, ह्यूरोज ने बोला था। नेक्स्ट, 1857 की क्रांति का चिन्ह क्या निश्चित किया गया था? तो चिन्ह क्या निश्चित किया गया था? कमल एवं चपाती, कमल एवं चपाती। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। 1857 के विद्रोह के कौन-कौन नेता ब्रिटिश दमन चक्र बढ़ने पर नेपाल भाग गए जहां उनकी मृत्यु हो गई? तो आपको याद रखना है नाना साहब सही है, बेगम हजरत महल भी सही है, खान बहादुर खां भी है, सही है। तो सारे सही है, तो इसका मतलब डी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किस पर कुछ इतिहासकारों ने 1857 के विद्रोह के दौरान अंग्रेजों के साथ मिलकर षड्यंत्र रचने का आरोप लगाया? तो किस पर लगाया था? जीनत महल पर। किस पर लगाया था? जीनत महल पर। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, सुमिलित करना है तो इसे सुमिलित कर लीजिए। एक साइड दिया गया है अपदस्थ शासकों का आंदोलन है और एक साइड आपके वर्ष दिया गया है। तो खुर्दा या उड़ीसा का पाइका विद्रोह ये कब हुआ था? तो 1804 से 6 के बीच में हुआ था। इसे आप लोग याद रखिएगा, वीवीआई क्वेश्चन है, बहुत बार चर्चा में रहा था करंट में भी, ठीक है। त्रावणकोर के दीवान बेलूपत्थी का विद्रोह, ये बेलूपंथी का विद्रोह, ठीक है, फिर से बोल देते हैं, त्रावणकोर के दीवान बेलूपंथी का विद्रोह ये कब हुआ था? तो 1808 से 9 के बीच में हुआ था। किट्टूर या मैसूर के शासक की विधवा किट्टूर चेन्नम्मा का विद्रोह ये कब हुआ था? 1824 से 29 के बीच में हुआ था। उसके बाद है गंजाम के जमींदार धनंजय भाजा का विद्रोह कब हुआ था? ये हुआ था 1835 ईस्वी में, ठीक है। तो सारे सही सम्मिलित हैं, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, इसे भी सम्मिलित करना है। एक साइड दिया गया है सूची एक में अपदस्थ शासकों की आश्रितों का विद्रोह और दूसरे दिया गया है वर्ष। तो देख लीजिए, रामोसी विद्रोह कब हुआ था? 1822 से 25-26 तक हुआ था, ठीक है, मतलब 22 से लेके 26 तक हुआ था 1800। उसके बाद है गडकरी विद्रोह, ये देख चुके हैं आप कब हुआ था, 1844 में हुआ था। उसके बाद है सावंतबाड़ी विद्रोह, सावंतबाड़ी विद्रोह कब हुआ था? 1844 में हुआ था। तो सारे ऑप्शन सही है, तो इसका मतलब ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, महारानी विक्टोरिया ने भारतीय प्रशासन को ब्रिटिश ताज, ब्रिटिश क्राउन के नियंत्रण में लेने की घोषणा कब की थी? तो कब की थी? ये वीवीआई क्वेश्चन है, 1 नवंबर अठारह सौ अंठावन को, याद रखिएगा 1 नवंबर अठारह सौ अंठावन को। इस दिन ये याद रखना कि इस दिन घोषणा की गई थी, क्या की गई थी? घोषणा की गई थी। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद ब्रिटिश सरकार ने सिपाहियों को इन प्रांतों से चयन किया। किन प्रांतों से चयन किया था? तो देख लीजिए, उत्तर प्रदेश, बिहार के ब्राह्मण, ये गलत है। पूर्व से बंगाली एवं उड़ीसा, ये भी गलत है। गोरखा, सिख एवं पंजाबी उत्तर प्रांत से, ये सही है, ठीक है। सी नंबर आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। ये बीपीएससी का पूछा हुआ सवाल है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस ब्रिटिश अधिकारियों ने लखनऊ में अपना जीवन खोया? निम्नलिखित में से किस, किस ब्रिटिश अधिकारियों ने लखनऊ में अपना जीवन खोया? तो देख लीजिए, जनरल जॉन निकलसन ने ये नहीं खोया था, जनरल नील खोया था, मेजर जनरल हेवलॉक और सर हेनरी लॉरेंस ने। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आधुनिक इतिहासकार जिसने 1857 के विद्रोह को स्वतंत्रता की पहली लड़ाई कहा था, तो किसने बोला था? बी डी सावरकर ने बोला था। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, 1857 के विद्रोह के विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है? एक सही नहीं है, तो देख लीजिए कौन एक सही नहीं है। इस विद्रोह का हर जगह शिक्षित अभिजन भारतीय द्वारा पूरे हृदय से समर्थन किया गया, गलत बात है, समर्थन नहीं किया गया था, ठीक है। जो उच्च वर्ग के लोग थे इन्होंने इस जो विद्रोह था इसे बाइकआउट कर दिया था, मतलब कि उन्होंने तटस्थ रहने का निर्णय लिया था। तो पहला गलत हो गया। और आपसे ऑप्शन क्या बोला है कि कौन सा सही नहीं है, तो पहला इसका राइट आंसर हो जाएगा। बाकी भी पढ़ लीजिए। विद्रोह में भाग लेने वाले विविध तत्व उनकी ब्रिटिश शासन के लिए घृणा के द्वारा एकजुट हुई थी, तो सही बात है। विद्रोह में हिंदू मुस्लिम एकता की भूमिका को ब्रिटिश अधिकारियों समेत अनेक द्वारा माना गया, तो ये भी सही है। विद्रोह दक्षिण भारत में नहीं फैला, आपको बता चुके थे जो विद्रोह क्या है वो दक्षिण भारत में, जो दक्षिण भारत था वहाँ पर नहीं फैला था, तो क्या इसका ये भी सही हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि ए इसका गलत ऑप्शन है, ठीक है। नेक्स्ट, ये सी डी एस का पूछा हुआ सवाल है। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन का सरकारी इतिहासकार था, तो कौन सरकारी इतिहासकार था? तो एस एन सेन था, एस एन सेन, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मंगल पांडे कहाँ के विद्रोह से जुड़े हुए थे? आपको या-, याद रखना लिखा है विप्लव, विप्लव में होता है विद्रोह। कहाँ से जुड़े हुए थे? तो जुड़े हुए थे बैरकपुर से, ठीक है। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। और लास्ट सवाल इसका है, निम्नलिखित में से कौन इलाहाबाद में 1857 के संग्राम का नेता था? तो कौन था? मौलवी लियाकत अली था। डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। हम लोगों ने इस वीडियो में 1857 से संबंधित सभी प्रश्नों को कवर कर लिया जो आपके आगे आने वाले सभी एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट थे। अगर वीडियो देखने के बाद आपको हेल्पफुल लगता है तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन भी ऑन कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thank you.